फ्रेंड्स, तो देखिए इसके लिए ये मैंने स्टिचेस डाल लिए हैं। इसके जो स्टिचेस डलेंगे ओड नंबर में डलेंगे, टू के मल्टीपल में। दो फंदे गिन लीजिए, फिर से दो, दो, दो गिनते जाएं, लास्ट में एक फंदा एक्स्ट्रा चाहिए होगा। और सीधी तरफ से ये पैटर्न शुरू होगा।
और ये दस सिलाइयों का पैटर्न है, टेन रोज में ये पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा।
उसमें से जो चार सिलाइयां हैं पहले वो उल्टी सीधी आएंगी और नेक्स्ट फोर रोज में ये पैटर्न डलेगा। तो बॉर्डर के बाद सीधी तरफ से जो पैटर्न की पहली सिलाई आएगी वो इस तरह से आएगी। एज वाला फंदा है, आपकी मर्जी इसे बनाएं या उतारें, मैंने इसे उल्टा बनाया। तो पहली सिलाई पूरी सिलाई सीधी सीधी बनानी है, निट ऑल द स्टिचेस। तो जब तक ये मैं पूरी सिलाई सीधी बनाती हूँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इस आसान से बनने वाले पैटर्न को बनाना सीख सकें। अब हमारी पैटर्न की सेकेंड रो है, बैक साइड है, पूरी सिलाई उल्टी बनेगी, purl all the stitches. Third row front side, फिर से हमें पूरी सिलाई सीधी बनानी है, knit all the stitches. Fourth row back side, फिर से पूरी सिलाई हमें उल्टी बनानी है, पर्ल ऑल द स्टिचेस। अब हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो है, फ्रंट साइड। अब यहाँ हमें सेकंड कलर को भी ऐड करना है। पहला फंदा इसी से बनाएंगे, अब यहाँ पे दूसरा कलर ऐड करेंगे। एक ये बनाया इस कलर से, एक स्किप करा, फिर दूसरा फंदा बनाएंगे, फिर स्किप करेंगे। ये इस तरह से स्किप करना है। तो इसी को हमें रिपीट करते जाना है बार बार। एक फंदा बनाना है, एक स्किप करना है, फिर से स्किप करा, एक फंदा सीधा बनाया, स्किप करा, सीधा बनाया, स्किप करा, सीधा बनाया, लास्ट फंदा स्किप करा।
अब हमारी पैटर्न की सिक्स्थ रो है फ्रंट साइड। जो फंदा स्किप किया था उसे हमें स्किप ही करना है और धागा पीछे और इसको सीधा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, ये फंदा स्किप करा, इसको सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ, ये स्किप करा, इसको सीधा बनाया, स्किप करा, सीधा बनाया, स्किप करा, सीधा बनाया, स्किप करा, सीधा बनाया और स्किप करा। अब हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो है फ्रंट साइड। अब हमें इसे पूरी सीधी बनानी है वाइट कलर से। Knit all the stitches. Eighth row back side, ये भी पूरी सिलाई हमें सीधी सीधी बनानी है। Knit all the stitches. अब हमारी पैटर्न की नाइन्थ रो है फ्रंट साइड। एक फंदा इससे ऐसे बनाएंगे, इसको स्किप करेंगे, फिर एक फंदा बनाया, स्किप करा, फिर से बनाया, स्किप करा, बनाया, स्किप करा, बनाया, स्किप करा, फिर से बनाया, स्किप करा, बनाया और स्किप करा। अब हमारी पैटर्न की टेंथ रो है बैक साइड। टेंथ रो में जो फंदा सीधा बनाया, बनाया हुआ है उसे सीधा बनाएंगे और जो स्किप किया हुआ है उसे स्किप करेंगे। सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ, स्किप करा, फिर से सीधा बनाया, स्किप करा, सीधा बनाया, स्किप करा, फिर से सीधा बनाएंगे और स्किप करेंगे, सीधा बनाया, स्किप करा, लास्ट सीधा। तो बस हमें इन्हीं सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। तो इस तो अब हम फिर से पहली रो से बनाएंगे, पूरी सिलाई सीधी सीधी बनाते जाएंगे। ये चार सिलाइयाँ फिर हमारी इस कलर से सीधी सीधी आएंगी।
तो एक बार ये मैं पूरी सीधी सिलाई बना के दिखा देती हूँ। तो बस हमें इन्हीं चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। तो इस तरह से ये एक बड़ा सुंदर सा पैटर्न बन के रेडी हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये पैटर्न पसंद आया होगा, मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा होगा। तो फिर मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे।